क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट यानी कि T20 cricket की लोकप्रियता किसी से छिपी नहीं है। पिछले दो दशकों में क्रिकेट के इस फॉर्मेट ने इस खेल के चाहने वालों के दिल में एक अमिट छाप छोड़ी है। क्रिकेट के इस फॉर्मेट की लोकप्रियता से कई नए देशों ने भी इस खेल की ओर रुख किया है और अपने प्रदर्शन से सभी का दिल जीता है। इसमें यूएसए और अफगानिस्तान जैसी टीमें शामिल है, जिन्होंने सफलता के नए आयाम चढ़े। क्रिकेट के इस फॉर्मेट में लोगों की दिलचस्पी को देखते हुए लॉस एंजल्स ओलंपिक 2028 में भी इस खेल को जगह मिली है। ओलंपिक में क्रिकेट के आने से जाहिर है कि इस खेल की गूंज पूरे विश्व जगत में और फैलेगी। इस बीच हम बात कर रहे हैं आखिर क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट की शुरुआत आखिर कब हुई थी और पहला मैच कौन सी दो टीमों के बीच खेला गया था। क्रिकेट के इस फॉर्मेट यानी T20 cricket का सबसे पहला इंटरनेशनल मैच पुरुष का 17 फरवरी 2005 को ऑकलैंड में खेला गया था। ये मैच न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया था। उस समय की वनडे वर्ल्ड कप की चैंपियन टीम ऑस्ट्रेलिया ने इस मैच में 20 ओवर में पांच विकेट खोकर 214 रन का स्कोर बनाया था। इस मैच को ऑस्ट्रेलिया ने 44 रन से जीता था। मैच में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान रिकी पोंटिंग ने पचपच गेंदों पर नाबाद अट्ठानवे रन बनाए थे। 2007 में पहले T20 वर्ल्ड कप में क्रिस गेल ने शतक लगाया था। उससे पहले तक यही सर्वोच्च स्कोर भी था। ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज माइकल ने 29 रन देकर चार विकेट के लिए और ऑस्ट्रेलिया को 44 रन से मैच जिताने में अहम भूमिका दिलाई। इस मैच में रिकी पोंटिंग को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। मौजूदा समय में इंटरनेशनल T20 cricket match खेलने वाले देशों की संख्या 100 से अधिक है, जबकि वनडे इंटरनेशनल मैच 16 और टेस्ट क्रिकेट 12 देश ही खेलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने कहा है कि वो खेल को विश्व स्तर पर ले जाने वाले T20 को सबसे उपयुक्त प्रारूप के रूप में देखना चाहते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।